आज हम एकदम कम तेल में बनाएंगे पोहे से बहुत ही मज़ेदार स्पॉन्जी और सॉफ्ट नाश्ता। और सच मानिए इतना ज़्यादा लाजवाब है ना, क्योंकि भाई हमने फिल की है इसके अंदर आलू की स्टफिंग। तो भाई इस बात का अंदाज़ा तो आप लगा ही सकते हैं ना कि कितना ज़्यादा टेस्टी होगा। सच मानिए इसका जो टेस्ट है ना वो बिल्कुल नेक्स्ट लेवल का है। और बनाने का तरीका आपको मेरे videos का पता ही है कि मैं बिल्कुल सिंपल तरीके से बनाती हूँ, ताकि अगर आप बनाना चाहें तो आप भी बना सकें। तो चलिए फटाफट से रेसिपी शुरू करते हैं।
नमस्कार, आप सभी का कान्ता के चैनल Taste of Indians में बहुत बहुत स्वागत है।
तो भाई आज के मज़ेदार ब्रेकफास्ट के लिए हम लेंगे एक कटोरी पोहा। आप चाहे तो क्वांटिटी डबल भी कर सकते हैं हर चीज़ की, जो भी मैं यहाँ पर यूज़ करूँगी। तो सबसे पहले पोहे को हम डाल लेंगे ग्राइंडर जार में और इसे ग्राइंड कर लेंगे बिल्कुल उसी तरीके से जैसे सूजी होती है दरदरी। तो ये देखिए जी, मैंने यहाँ पर ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल जैसे बारीक सूजी होती है ना उसकी तरह ग्राइंड किया है। वो किस लिए? वो इसलिए भाई क्योंकि हम इसे फिर से करने वाले हैं ग्राइंड, क्योंकि हम यहाँ पर ऐड कर रहे हैं एक चौथाई कटोरी, सेम कटोरी से ये है सूजी, ठीक है ना जी। तो दोनों ही चीजें अब हमने ऐड कर ली, यानी एक कटोरी पोहा था तो एक चौथाई कटोरी है सूजी, दोनों को ग्राइंड करके बना लेंगे फाइन सा पाउडर, जैसे कि आपको सामने दिखाई दे रहा है। और अब हम इसे छान लेंगे और जो भी इसमें दरदरा पार्ट ऊपर बचेगा, अगर ज्यादा क्वांटिटी में है तो दोबारा ग्राइंड कर लीजिएगा, और अगर थोड़ा बहुत है तो आप उसे फेंक सकते हैं, जैसे कि सामने आपको दिखाई दे रहा है थोड़ा सा है। तो बस जी इन दोनों ही चीजों को हमने अच्छे से कर लिया मिक्स। और अब हम क्या करने वाले हैं, हम ऐड करने वाले हैं इसमें कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स जो कि इसको बनाएंगे स्पॉन्जी और बहुत ही मजेदार सॉफ्ट। तो मैंने ले लिया एक चौथाई चम्मच नमक, डेढ़ चम्मच दही, और अब मैं ले रही हूँ यहाँ पर आधा चम्मच इनो। बस इतना ही काफी है, जितनी क्वांटिटी हमने यहाँ पर पोहे के लिए है ना, यानी एक कटोरी पोहा और एक चौथाई कटोरी था सूजी। तो ये देखिए जी इस सैशे से मैंने लिए और मैंने लिया है आधा। तो बस जी इतना ही काफी है। अब हम क्या करेंगे, लेंगे गुनगुने से थोड़ा ज्यादा गर्म पानी और हम उसे डालेंगे सीधा इसके ऊपर, यानी इनो के ऊपर, जो कि गलती से मैंने ढक दिया था। क्या होगा कि जब हम गर्म पानी इसमें डालेंगे ना तो जल्दी से एक्टिवेट होगा। तो बस जी हम यहाँ पर इनो के ऊपर पानी डालेंगे और फटाफट से मिक्स कर लेंगे इस पोहे और सूजी के साथ, ठीक है ना जी। और भी थोड़ा थोड़ा करके हम पानी ऐड करते जाएंगे, क्योंकि यहाँ पर हमने थोड़ा सा जो ये गुनगुने से ज्यादा गर्म पानी लिया है ना, वो इसलिए क्योंकि पोहा भी पानी को एब्जॉर्ब करता है और साथ में सूजी भी, और दोनों ही चीजें फूलती हैं, है ना। तो थोड़ा थोड़ा करके जब हम पानी डालेंगे ना तो इन दोनों ही चीजों को फूलने का टाइम मिलेगा, और अगर एक साथ डाल देंगे तो हो सकता है वो टाइट सा डो बन जाए। तो हमें टाइट डो बिल्कुल भी नहीं बनाना, धीरे धीरे करके एक गिलास पानी ऐड करेंगे, जितनी क्वांटिटी मैंने यहाँ पर ली है पोहे की और सूजी की उसमें, ठीक है ना। लगभग एक गिलास मेरा जो पानी है वो लग गया। और जैसे ये ऑलमोस्ट गूंदने वाला होगा तो आधा चम्मच लेंगे तेल और फिर से अच्छे से मल के इसे इस तरीके से गूंद लेंगे। तो देखिए एकदम सॉफ्ट डो है, जैसे कि हम रोटियों को बनाते हैं ना वैसे ही। तो चलिए जी अब करते हैं स्टफिंग की तैयारी। तो भाई स्टफिंग के लिए लिया मैंने यहाँ पर तीन मीडियम साइज के उबले हुए आलू, जिन्हें कि मैंने कर लिया मैश।
और इसे और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए हम ऐड कर लेंगे एक बड़े साइज़ का कटा हुआ प्याज और साथ में एक इंच अदरक का कद्दूकस किया हुआ टुकड़ा। और अब ऐड कर लेंगे यहाँ पर कुछ मसाले, जिनमें कि मैं ले रही हूँ एक चौथाई चम्मच नमक, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच किचन किंग और आधा ही चम्मच मैं ले रही हूँ भाई अजवाइन, क्योंकि आलू की स्टफिंग है ना तो थोड़ी सी हैवी ना हो जाए या बाई बादी ना हो, तो उसके लिए भाई मैं तो यहाँ पर अजवाइन डालती हूँ। अगर आप स्किप करना चाहे तो कर सकते हैं। तो देखिए अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पर मैश भी कर रही हूँ। इस तरीके से क्या होगा कि जो आलू की गांठें हैं ना वो अच्छे से मैश हो जाएंगी। बाकी आपको जैसे कंफर्टेबल लगे आप उस तरीके से इसे मिक्स कर सकते हैं। तो देखिए जी हमारी आलू की स्टफिंग हो गई है तैयार। तो चलिए अब आते हैं नेक्स्ट स्टेप पर। तो हम ले लेंगे छोटी सी एक लोई, उसमें लगा लेंगे थोड़ा सा गेहूं का सूखा आटा और इसे जी हम बेल लेंगे। ज़्यादा नहीं बेलेंगे, थोड़ा सा बेलेंगे, क्योंकि हमने रखनी है इसकी मोटाई। अगर ज़्यादा पतला करेंगे तो फट जाएगा ना। तो ये देखिए जी इसकी मोटाई आपको नजर आ रही है ना। और छोटा सा जितना मोमोज की हम पूड़ी बेलते हैं उतना ही हमने बेला है। और बीचों बीच हमने रख लिया अब स्टफिंग और बड़े ही जेंटल तरीके से हम ऊपर के तरीके से इस पॉकेट को कर देंगे बंद। अगर ज़्यादा जोर लगाएंगे ना तो ये फट जाएगा, तो ऐसा नहीं करना। और इनकेस थोड़ा बहुत फटा भी ना, कहीं क्रैक आ गए तो कोई इशू नहीं है, क्योंकि अगर ऐसा हो तो आप भी मेरी तरह फिंगर्स में पानी ले सकते हैं और इस तरीके से अप्लाई कर सकते हैं। देखिए जी जैसे मैं कर रही हूँ ना। फिर बस जी इसे गोल गोल हम घुमाएंगे दोनों हथेलियों के बीच में और कर देंगे प्रेस और दे देंगे एक सिंपल सी ये वाली शेप, जैसे कि आपको सामने दिखाई दे रही है, है ना। तो आपको ये डरने की जरूरत नहीं कि क्रैक्स हैं तो इसमें से स्टफिंग बाहर आ जाएगी या इसके अंदर अनलिमिटेड तेल चले जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला भाई। लास्ट में आपको ये क्रैक्स नजर भी नहीं आएंगे। तो बस जी सेम इसी तरीके से हम सारे के सारे जो हमारा यहाँ पर डो है उससे इस तरह के पीसेस कर लेंगे तैयार। तो यहाँ पर मैं फटाफट से आपको फिर से रिपीट करके दिखा रही हूँ। ये देखिए जी हम ले लेंगे एक छोटी सी लोई और उसमें लगाएंगे थोड़ा सा सूखा आटा गेहूं का, उसे बेल लेंगे। ध्यान रखेंगे कि थोड़ा सा मोटा बेलेंगे, बीचों बीच रखेंगे स्टफिंग, फिर पॉकेट को कर देंगे बंद। थोड़ा सा आप चाहे तो पानी का हाथ लगा के भी बंद कर सकते हैं। और बस इसे सिंपल तरीके से इस तरीके से शेप दे देंगे। ये देखिए तो बस ये हम सारे के सारे यहाँ पर इस तरह से बनाकर पीसेस कर लेंगे तैयार। और हाँ, जैसे कि मैं फिर से रिपीट कर देती हूँ कि अगर कोई पीस हल्का सा जैसे फट जाए इस तरीके से तो पानी का हाथ लगा के उसे बंद कर दीजिएगा। और थोड़ा बहुत तो दिख भी रहा है ना या फिर निकल भी रही है स्टफिंग उसके अंदर ही होगी, निकलेगी नहीं, तो आप टेंशन मत लीजिएगा कि वो गिरेगी, ठीक है ना जी। क्योंकि हमने डो को बहुत अच्छे तरीके से तो नहीं मला था ना, क्योंकि जरूरत ही नहीं है भाई, तो फालतू की मेहनत क्यों करे भला। तो चलिए जी चलते हैं अब गैस की तरफ। तो भाई यहाँ पर कढ़ाई में मैंने गर्म होने के लिए रखा पानी जो कि अब उबलने वाला है। तो हम क्या करेंगे, ले लेंगे एक छलनी जो कि हर किसी के घर में होती है ना इस तरह की, तो इसे कर लेंगे तेल से ग्रीस, ताकि भी ये जो पीसेज हैं वो चिपके ना, यानी कि जो हम नाश्ता बना रहे हैं भाई वो चिपके ना, है ना। जब हम तेल लगाएंगे तो वो इजीली डीमोल्ड हो जाएंगे ना, निकल जाएंगे। तो अब हम क्या करेंगे, फ्लेम को कर देंगे हाई और ढक करके नेक्स्ट हाई फ्लेम में पाँच मिनट तक इन्हें कुक होने देंगे, ताकि पोहा और सूजी आराम से फूल जाए। तो ये देखिए जी ठीक पाँच मिनट बाद मैंने गैस को कर लिया बंद और एकदम फर्स्ट क्लास ये हो चुके हैं तैयार।
आप चाहे तो इन्हें इस तरीके से भी खा सकते हैं चटनी वगैरह के साथ, या फिर आप चाहे तो मेरी तरह भी कर सकते हैं। तो भी मैंने यहाँ पर तकरीबन चार से पाँच चम्मच लिया है तेल, इससे ज़्यादा लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और ये है लगभग एक चम्मच काले तिल। अगर आपके पास काले तिल हो तो ठीक है, नहीं तो आप स्किप कर सकते हैं, उसकी जगह आप सरसों के दाने भी ले सकते हैं। तो साथ में हम ऐड कर रहे हैं मसाले, जिनमें कि मैंने लिया नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर और किचन किंग। मसाले आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ऐड कीजिएगा और जितना खाना आप पसंद करते हैं क्वांटिटी उतनी ऐड कीजिएगा, लेकिन ध्यान रखिएगा कि क्वांटिटी कमी होनी चाहिए मसालों की। और ऊपर से अब हम ऐड कर रहे हैं यहाँ पर हरा धनिया पत्ता। और भाई जब हम हरे धनिया पत्ते का इस तरीके से छोका मारते हैं ना, तो आप सच मानिए इतना ज़्यादा लाजवाब होता है ना, एकदम करारा सा कि खाने में आ जाता है मजा। और ये देखिए जी, अब मैं क्या कर रही हूँ, एक एक पीस को उठा करके दोनों तरफ से अच्छे से कोट कर रही हूँ इस मसाले से। तो आप मेरी तरह हाथ से मत कीजिएगा, आपको जो कंफर्टेबल हो, जैसे छोटे मोटे वो चमटे वगैरह आते हैं ना प्लकर से जिनसे पकड़ सकते हैं, उनकी हेल्प से आप कर सकते हैं, क्योंकि भाई गर्म है तो हाथ जलने का डर हो सकता है। तो सारे पीसेस को हम क्या करेंगे, मसालों में दोनों साइड से कर लेंगे कोट। और फ्लेम को इस टाइम पर मैंने रखा हुआ है बिल्कुल लो, ताकि हाथ ना जले और ना ही मसाला, ठीक है ना जी। और हाँ, एक बात बता दूं, हमने जो यहाँ पर इनो मिलाया है ना, इनो हमने इसलिए मिलाया है क्योंकि जो पोहा है वो होता है स्ट्रेचेबल, अगर हम उसे गूंदते हैं तो, तो थोड़ा सा टाइट हो जाता है। लेकिन जब भाई हमने यहाँ पर इनो मिलाया और सूजी मिलाया ना, तो इन दोनों से क्या हुआ, एक तो ये सॉफ्ट बन गया और साथ में स्पॉन्जी। और सच मानिए खाने में इतना ज़्यादा मज़ेदार है ना कि खाने वाला उंगलियां चाटता रह जाएगा और आपसे रेसिपी पूछेगा, साथ में इंग्रेडिएंट्स भी पूछेगा। खाने वाले को ये पता भी नहीं चलेगा कि आपने ये पोहे से बनाया है। और टेस्ट इसका इतना ज़्यादा मज़ेदार है ना, बिल्कुल नेक्स्ट लेवल वाला है भाई। तो देखिए हम यहाँ पर अब क्या करेंगे, इसे सिकने देंगे, यानी दोनों साइड से हम मीडियम फ्लेम में इन्हें गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। तो देखा ना कितना कम तेल हमने अप्लाई किया है और कितने कम तेल में हमारा कितना ज़्यादा मज़ेदार, लाजवाब और हेल्दी ब्रेकफास्ट यहाँ पर हो रहा है तैयार, वो भी झटपट से। और रेसिपी है ना एकदम सिंपल। और अब हमने जैसे कि इन्हें पलट लिया है तो निचली साइड से भी हम इन्हें सिकने देंगे। और लुक देखिए भाई इनकी, वाओ है ना एकदम लाजवाब। तो भाई निचली साइड से भी अच्छे से जब ये सिक जाएंगे तो हम क्या कर लेंगे, गैस को कर लेंगे बंद। तो ये देखिए जी यहाँ पर दोनों साइड से फर्स्ट क्लास ये सिक चुके हैं। तो मैंने गैस को कर लिया बंद और ये देखिए मैं आपको नजदीक से दिखा रही हूँ इनके लुक और कलर, यानी कि जैसे ये दोनों साइड से गोल्डन ब्राउन कलर के हो जाएंगे तो हम गैस को कर लेंगे बंद। आप चाहे तो स्टीम करने के बाद भी खा सकते हैं अगर आपने छोका नहीं लगाना तो, लेकिन छोका लगाने के बाद सच मानिए इतने बिंदास बनते हैं ना ये कि बस आप भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे। और अगर आपने बना करके खाया ना तो आप मेरे को thank you बोलेंगे इस रेसिपी के लिए।
सच मानिए, और ज़रूर बनाइएगा, सिंपल सी रेसिपी है भाई, बच्चे तो खुश होते हैं ना, साथ में बड़े लोग भी खुश हो जाएंगे। ये ऐसी मज़ेदार रेसिपी है। और जैसे कि मैंने कहा आपको कि अगर आप मेहमान भी आपके घर में आए तब भी आप झटपट से ये वाली रेसिपी बना करके उनके आगे सर्व कर सकते हैं। है ना मज़ेदार रेसिपी। तो चलिए जी, उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरा आज का ये वीडियो भी ज़रूर पसंद आया होगा। और अगर आया है तो प्लीज़ मेरी इस रेसिपी को तो एक बार आप ट्राई कर सकते हैं। भाई सिंपल सी है, पोहे की है, साथ में सूजी ऐड की और आलू है, कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जो हमारे किचन में ना हो। बस लाना है तो इनो, अगर आपके पास नहीं है तो। तो चलिए जी, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.
तो आज का ये मेरा वीडियो आप सभी को कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और हाँ, अगर मेरे इस चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिएगा। तो चलिए आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा नमस्कार।